ओ ओ वाह, अच्छा अच्छा, नहीं सानवी, अरे अरे सौरभ नहीं, देखो देखो, स्टॉप। इनको जरा सा काम दे दो, ये लोग ऐसे काम करेंगे कि अगली बार मैं इनको काम देते हुए भी रुक ही नहीं रहे। तुम्हें सब लोग देखेंगे, क्या सोचेंगे। अरे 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 इसको देखो। शांति गाइस, शांति। मैंने इनको बोला कि सोफा थोड़ा ठीक कर दो यार, मैं चाय वाय बनाने की तैयारी शुरू करती हूँ, इतना अच्छा काम हो रहा है। पिताजी खुद ही इन्वॉल्व हैं, क्या समझाएंगे बच्चों को। क्यों लड़ रहे हो?
इसने मारा पहले।
इसने मारा पहले, वाह वाह, यू आर देयर एज। इसने मारा पहले। खुशी स्टॉप, बंद हो गया लड़ाई। Okay. Hello everyone, welcome back to my channel. और कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेहतमंद होंगे, खुशहाल होंगे, अपना अच्छी तरह से ध्यान रख रहे होंगे और हम सब भी अच्छे से हैं। और अभी अभी शर्मा जी आए हैं ऑफिस से, उनका मन हो रहा है चाय पीने का और मेरा भी अभी यही एक चाय जो शाम में होती है या जब उनकी छुट्टी होती है तो सुबह में हम लोग साथ में पी लेते हैं। तो मेरी किसी किसी दिन तो ज़ीरो चाय हो जाती है। मैं ये शाम की चाय के लिए आई लुक फॉरवर्ड कि साथ में हम लोग साथ में बैठ के चाय पियेंगे। तो मैं सोच रही हूँ कि मैं चाय के साथ कुछ नाश्ता वाश्ता बना देती हूँ थोड़ा सा, तो इससे मुझे फिर dinner बनाने के लिए टाइम मिल जाएगा। ऑल्सो मैंने कुछ दिन पहले आपको दिखाया था एक बॉक्स और मैंने आपको बताया था कि एक न्यू ADDITION है KITCHEN में, आप गेस कीजिएगा। बहुत लोगों ने बहुत सारी चीज़ें गेस की हैं, उसमें से ज़्यादातर लोग एयर फ्रायर बोल रहे हैं। बहुत सारे वहाँ पे सजेशंस थे आप लोगों के, मतलब आप लोगों के गेसेस थे। तो मैं फाइनली अभी आ, वो जो बॉक्स है वो खोल देती हूँ, मुझे तो पता है क्या है। आप चलिए देखिए, मैं उसकी अनबॉक्सिंग करती हूँ और आप देखिए कि क्या है new ADDITION to my kitchen. तो जब मैंने आप लोगों से पूछा था, बहुत सारे दोस्तों ने गेस किया था एयर फ्रायर, तो आप लोग करेक्ट हो, but partially this thing is more than air fryer. और ये एक एयर फ्रायर नहीं है, बेसिकली एरो कुक है। It is much more than an air fryer. और ये oven, toaster, griller, air fryer सबका काम करता है। और आप इसे देखोगे ना, बहुत सुंदर है ये। पता है ऐसे देखने में कॉम्पैक्ट है but it is quite deep. आप इसके अंदर एक फुल 12 इंच पिज़्ज़ा बना सकते हो। आप नॉनवेज पसंद करते हैं तो पूरा चिकन आप इसके अंदर रोस्ट कर सकते हो। और इसके साथ आया है ये एक wired rack and a baking tray जो अवन्स के साथ आते हैं, और एक user manual, then this air frying basket with a pair of tong. Also इसके साथ आती है रेसिपी बुक भी, जो काफ़ी थिक लग रही है मुझे। तो ये तो है वो नया ADDITION टू my kitchen. इसका यू नो क्लोजअप्स, इसके स्पेसिफिकेशंस एंड डेमो मैं अभी आपके साथ शेयर करूँगी।
और मैंने सोचा what could be a better start than pakora. इसका शुरुआत करते हैं पकौड़े बनाने से। तो मैं इसमें पहली रेसिपी अपनी बनाने वाली हूँ पकौड़े, क्योंकि इसका जो मेन कॉन्सेप्ट है ना वो है हेल्दी फ्राइंग, मतलब कि कोई भी फ्राइड फूड आप विदाउट ऑयल इसमें बना सकते हो। तो वो जो एक्स्ट्रा ऑयल से जो फैट आता है, जो कैलोरी आता है, you can easily cut off that. तो मैं आ, बनाने वाली हूँ अपने रेगुलर आलू प्याज के पकौड़े। तो इसके लिए मैं प्याज थोड़ा लंबा लंबा स्लाइस कर रही हूँ और आलू भी इसी तरह से मैं थोड़ा सा थिनली स्लाइस कर लूँगी। और पकौड़े हैं ना बहुत लोगों को पसंद होते हैं, बट जो हेल्थ कॉन्शियस लोग होते हैं ना वो यूजुअली खाते नहीं हैं क्योंकि ये डीप फ्राई होते हैं। तो अब जो हेल्थ कॉन्शियस लोग हैं ना वो अपना फेवरेट खाना उनको छोड़ना नहीं पड़ेगा क्योंकि फ़ैट कंसर्न्स होते हैं ना उनके, उस वजह से। Food prepared in this AiroCook has 85% less fat and calories. आलू है ना वो भी मैंने बिल्कुल प्याज जैसे पतले पतले काट लिए और इसे निकाल के रखिएगा पानी के अंदर, क्योंकि आलू जो है ना वो ऑक्सीडाइज हो जाते हैं, थोड़ा ब्लैक होने लगते हैं। तो इस जब तक बाकी चीज़ें हम लोग तैयार करेंगे आलू को छोड़ देंगे पानी के अंदर। मैंने थोड़ा सा धनिया और हरी मिर्चें भी बारीक चॉप कर ली हैं। पकौड़ों में बड़ा अच्छा मज़ा आता है फ्रेश धनिया और हरी मिर्ची से। अब ये सारी चीज़ें डालेंगे एक बोल के अंदर। जो आलू है उसका मैंने एक्सेस वाटर जो है वो ड्रेन कर लिया है। मिक्सिंग बोल के अंदर डाला है मैंने आलू, प्याज, कटी हुई धनिया, हरी मिर्ची, नमक, लाल मिर्ची और थोड़ा धनिया का पाउडर, बिल्कुल थोड़ा सा गरम मसाला और बेसन। यहाँ पे आप चाहें तो ज़ीरा, अजवाइन या फिर क्रश किया हुआ जो मोटा धनिया रहता है ना वो भी ऐड कर सकते हो। कुछ और सब्ज़ी भी आपको अच्छी लगती है, जैसे गोभी भी इसमें बड़ी अच्छी लगती है, वो भी आप ऐड कर सकते हो। बेसन थोड़ा कम ही डालें, मतलब बहुत बेसनी बेसनी पकौड़े मुझे पर्सनली नहीं पसंद है, तो सब्जियाँ ज़्यादा बेसन थोड़ा कम रखेंगे तो अच्छा लगेगा। अभी सारा जो बेसन है वो अच्छी तरह सब्जियों में मिक्स कर लीजिए, सारी सब्जियों को बेसन से कोट कर लें और उसके बाद जैसा आपको ज़रूरत लगे उतना पानी डाल करके बैटर बना लीजिए। शुरुआत में थोड़ा सा मिक्सचर को थिक ही रखिएगा, बहुत नहीं आपको इसमें पानी मिलाना है क्योंकि हमने डाला है नमक और नमक की वजह से सब्जियों का मॉइस्चर निकलेगा, तो ये जो मिक्सचर है ना ये थोड़ा पतला हो ही जाएगा। मिक्सचर को पंद्रह मिनट के लिए रख दिया है मैंने रेस्ट पे। तब तक मैं अपनी जो चाय है वो भी चढ़ा दूँगी और जो हमारा एयर फ्रायर है ना उसको भी प्री हीट करने के लिए रखेंगे। और इसको प्री हीट करने के लिए स्विच ऑन कीजिए। इसके बाद आप ऊपर देखिए चार नॉब हैं। पहला है टाइमर, इसका जो टाइमर है वो अप टू सिक्सटी मिनट्स का है। मैं इसको दस मिनट पे सेट कर रही हूँ। सेकंड वन इज़ टेम्परेचर, आप इस पर टू हंड्रेड थर्टी डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर सेट कर सकते हो। मैंने टू हंड्रेड किया है। और ये थर्ड नॉब है इसके फंक्शंस की, it offers seven different functions and last one is toast, यानी कि लाइट मीडियम डार्क कैसा टोस्टिंग चाहिए। और इसमें लास्ट में दिया गया है एक बटन, यानी कि एक सेपरेट बटन दिया गया है लाइट के लिए। और ये है इसका safe touch handle that makes it very safe and secure to use also. जैसे आप हैंडल खोलते हो ना तो लाइट अपने आप कट ऑफ हो जाती है। आप वापस से इसे बंद करेंगे तो लाइट अगर आपने ऑन किया तो वो वापस से रिज्यूम हो जाता है।
तो जब तक मेरा फ्रायर अवन प्री हीट हो रहा है, चाय को देख लेते हैं। चाय में आ चुका है बॉईल और इसमें मैं ऐड कर दूँगी अदरक एंड चीनी और फिर ये एकदम स्लोली पकती रहेगी। अभी जो मेरे पकौड़े हैं उसका जो बैटर है वो भी अच्छा रेस्ट हो चुका है। तो मैं फटाफट से जो पकौड़े हैं ना उनको लाइन करती हूँ और उसको रखती हूँ एयर फ्राई होने के लिए। तो यहाँ पे ये मिक्सचर अच्छा रेडी हो गया। बिल्कुल चुटकी भर डाला है मैंने इसमें बेकिंग सोडा, कम्प्लीटली ऑप्शनल, आपको नहीं चाहिए तो मत डालिए। यह है इसका एयर फ्रायर बास्केट, तो इसमें मैंने डाल दिया है पार्चमेंट पेपर और इसके बाद अच्छी तरह से बैटर को मिक्स कर लेंगे और बैटर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करते हुए अरेंज कर देंगे बास्केट के अंदर। अब क्योंकि जो बैटर है इसमें you know बेसन है जो ड्रिप हो सकता है, इसलिए मैंने पार्चमेंट पेपर लगाया है जो कि आप ईजिली एयर फ्रायर में इस्तेमाल कर सकते हो। अगर कोई चीज़ ऐसी है जिसमें कुछ ड्रिप होने का खतरा नहीं है तो आप बिना पार्चमेंट पेपर के डायरेक्टली बास्केट के अंदर रख के भी एयर फ्राई कर सकते हैं। This oven has bread crumb tray also, तो कुछ गिरेगा तो वहाँ पर गिरेगा और आपका अवन उतना डर्टी नहीं होगा। देन लेटर ऑन जब प्रोसेस कंप्लीट हो जाए तो आप सारा जो भी क्रम्स झड़ गए हैं उनको कलेक्ट कर सकते हैं फ्रॉम क्रम ट्रे। तो मैंने ये पकौड़े रख दिए हैं कुछ दस मिनट के लिए 200 डिग्री सेल्सियस पे एक साइड से एयर फ्राई होने के लिए। चाय हो गया है रेडी, से निकाल लेंगे। जब आप एयर फ्राई करते हैं तो बहुत सारे प्रोडक्ट्स को आपको पलटना भी पड़ता है, तो ये पकौड़े भी अभी जो नीचे से रह जाएंगे ना पकने के लिए, तो वहाँ से हम इसे फ्लिप करेंगे। और पकौड़ों को ऊपर से थोड़ा ऑयल से ग्रीस करना इज़ ऑल्सो ऑप्शनल, आपको चाहिए तो आप कीजिए, नहीं चाहिए तो कोई ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे भी इसे एयर फ्राई कर सकते हो। Also this smart air fryer comes with transparent window, तो आप बाहर से ही देख सकते हो कि आपका जो खाना पक रहा है उसका कलर क्या हो गया। इन केस आपने फॉर एग्जांपल टेन मिनट का टाइमर लगाया बट एट मिनट में आपको वो कलर अचीव हो गया है, तो आप बाहर से ही देख करके प्रोसेस स्टॉप कर सकते हो। यहाँ मेरा टाइमर हो गया था ओवर, तो मैंने बास्केट निकाल लिया है बाहर और पकौड़े फ्लिप करेंगे। नीचे साइड से थोड़े कच्चे कच्चे हैं तो इस साइड से भी पका लेंगे। अगेन मैं थोड़ा, बिल्कुल थोड़ा ऑयल ब्रश करूँगी, जिससे इन पकौड़ों में वो जो you know अपने ट्रेडिशनल पकौड़े होते हैं वो वाला लुक एंड फील आए। But then this step is completely optional, आप बिल्कुल ऑयल फ्री पकौड़े इसमें बना सकते हो। मैंने वापस से जो ट्रे है वो रख दिया है अवन के अंदर और सेम टेम्परेचर पे मैं वापस इसे सात आठ मिनट के लिए एयर फ्राई कर लूँगी। एंड लुक एट दिस, कितने अच्छे हमारे पकौड़े बन करके तैयार हुए हैं। पहली बार हम लोग एयर फ्राई वाले पकौड़े खाने वाले हैं। मैंने बहुत बहुत सुना था, मैं बहुत वक्त से सोच भी रही थी एक एयर फ्रायर ले लेते हैं, तो रियल टेस्ट तो यहाँ पे होने वाला है। शर्मा जी इसको पास करते हैं कि फेल, वो अभी उनके एक्सप्रेशन आप देखिएगा तो आपको भी पता चल जाएगा। मैंने बनाया पहली बार, बनाने में तो एकदम टेन आउट ऑफ टेन दूंगी मैं, कोई हैसल नहीं, एकदम इजी ऑपरेशन, ईजिली बन जाते हैं और टेस्ट भी अच्छा लगा है। एंड एक बात और आपको बताऊं, ये कहीं ज़्यादा क्रिस्पी निकले हैं। जो कढ़ाई में हम पकौड़े बनाते हैं ना, उसको क्रिस्पी बनाने के लिए आपको बहुत कुछ उसमें डालना पड़ता है। राइस फ्लावर डालें या तो मोटा बेसन लें, या तो कोई लोग अंदर बैटर में भी तेल डालते हैं कि कि हमारे जो पकौड़े हैं वो क्रिस्पी निकलें। बट ये वाले ऐसे ही अच्छे एकदम क्रिस्पी निकले हैं। और दो चटनियाँ मैंने सर्व की थी, एक आम वाली खट्टी चटनी, एक नॉर्मल धनिया वाली चटनी है। शर्मा जी को बहुत ज़्यादा पसंद आया, उन्हें पसंद आया तो मेरे तो स्पिरिट्स और हाई हो गए। आई थॉट कि चलो dinner में भी कुछ एयर फ्रायर की हेल्प लेते हुए बनाते हैं। तो मैं बना रही हूँ यहाँ पे paneer tikka. जो paneer tikka की रेसिपी मैंने आपको दी है वो वाला नहीं है, इट्स डिफरेंट. हम आज बनाएंगे हरियाली malai paneer tikka, जो रेस्टोरेंट्स में बहुत महंगा मिलता है बट खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो इसकी एक अच्छी वाली डूएबल रेसिपी आपके साथ मैं शेयर करूंगी। दो प्याज ले लिए हैं मैंने, उसके ऊपर से पेटल्स निकाल लिए हैं और अंदर का जो कोर है वो रख दिया है साइड में, वो मैं बाद में चॉप कर लूँगी दूसरी रेसिपी के लिए। आधा कैप्सिकम था, इसको भी डाइस शेप में मैं काट लूँगी। ऑल्सो टमाटर भी मैंने अंदर से सीड्स हटा दिए हैं, इसको भी डाइस शेप में काट लेंगे। Paneer tikka रहता है उसमें यही सब्जियां इसी तरह काट कर डाली जाती हैं, बट आप चाहें तो येलो रेड बेल पेपर्स भी डाल सकते हो अगर आपके पास अवेलेबल है या आपको वो पसंद आती हैं। तो सब्जियां मेरी कट कर हो गई तैयार। और ये जो अंदर से हमने प्याज निकाली थी, जिसके पेटल्स नहीं निकाले क्योंकि छोटे छोटे निकलते ना, तो मैं इनको थोड़ा सा बारीक बारीक स्लाइस करके रख लूँगी। अभी paneer तैयार कर लेते हैं। टिक्का छोटे बड़े आपकी प्रेफरेंस है। बहुत सारे रेस्टोरेंट्स में इतने बड़े बड़े you know दो दो इंच चारों तरफ से इतने बड़े बड़े टिक्कास भी मिलते हैं। तो आपको छोटे बड़े जैसे पसंद आए वैसे आप paneer काट लीजिए। एक बड़ी थाली में मैंने लिया है दही, मलाई और हरी चटनी। थाली में क्यों लिया है अभी आपको दिखाती हूँ। सारी चीज़ें मिला लीजिए और मिलाना है इसको ऐसे फेंटते हुए। इसी तरह से टिक्का का जो मैरिनेशन है ना वो तैयार किया जाता है। आप देखिए मैं किस तरह हाथ से इसको प्रेस करते हुए सर्कुलर मोशंस में यूनिफॉर्मली एक बैटर बना रही हूँ। डाल रही हूँ मैं थोड़ा सा चाट मसाला, काली मिर्ची का पाउडर, थोड़ा सा धनिया का powder, G G G paste, green chillies, ginger garlic का पेस्ट, कश्मीरी लाल मिर्ची का पेस्ट, थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सादा नमक और थोड़ा गरम मसाला। गरम मसाला इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि मेरे पास तंदूरी मसाला नहीं है। आपके पास तंदूरी मसाला है तो वो ऐड कीजिएगा, और अगर नहीं है तो फिर गरम मसाला डाल लीजिएगा। और गरम मसाला भी नहीं है तो किचन किंग पाउडर भी आप डाल सकते हैं, उससे भी अच्छा टेस्ट आता है। और रेस्टोरेंट्स में थोड़ा कलर भी यहाँ डाला जाता है for better green you know, तो आप चाहें तो डालें, बट घर में बना रहे हैं तो कोई ज़रूरत नहीं है। अब अच्छी तरह से मैंने जो मैरिनेशन है वो तैयार कर लिया है। paneer इसके अंदर डालेंगे, अच्छी तरह paneer को मैरिनेशन में कोट कर देंगे जिससे कि उसके अंदर तक इसका जो फ्लेवर है वो एब्जॉर्ब हो जाए। और सारी सब्जियां भी थोड़ा सा मैरिनेशन में कोट करके रख देंगे। Allow it fifteen minutes to marinate.
मैंने वापस से अपने एयर फ्रायर को लगा दिया है प्री हीटिंग पे और बास्केट में लगा दिया है पार्चमेंट पेपर और इसके बाद मैं इसको सिंपल ऐसे ही लाइन कर रही हूँ। आप चाहें तो जैसे स्क्यूअर में पिरोते हैं ना टिक्काज, उस तरह लंबे लंबे स्क्यूअर में भी पिरो सकते हैं। चाहें तो जो टूथपिक रहती है ना उसमें छोटे छोटे टिक्काज बना सकते हैं, या जैसे मैं कर रही हूँ आप ऐसे भी कर सकते हो। It's one and the same thing. बस आपको किस तरह खाना है, किस तरह प्रेजेंट करना है, वही एक बात फ़र्क होती है। तो मैंने लाइन कर दिया सारी चीज़ और सारा मैरिनेशन ऊपर से मैं डाल दूँगी, जिससे जो paneer है वो कुछ ज़्यादा ड्राई ना हो जाए। और इसके बाद वापस से प्री हीटेड अवन के अंदर मैंने पाँच सात मिनट का टाइमर लगाया है। 180 डिग्री सेल्सियस पे मैं इसको एक तरफ से अभी एयर फ्राई करूँगी। एक बार मेरा टाइमर अप हो जाएगा तो इसको वापस से करके देखेंगे। Geek AiroCook एक all in one fryer oven है, जिसमें आपको अवन, ओटीजी, टोस्टर और एयर फ्रायर के यूटिलिटीज़ मिलते हैं। मैंने यहाँ पे आज बनाया है इसमें पकौड़े, टिक्काज, आप बहुत कुछ और भी चीज़ें बना सकते हो। You can prepare cake, muffins, cookies, toast, sandwich, cheese balls, cutlets, pakora, chicken roast कर सकते हैं, प्रॉन्स, फिश बना सकते हैं, French fries, kebabs and many more dishes you can prepare in this. और जब तक मेरा paneer tikka एयर फ्राई हो रहा है, मैं थोड़ा सा salad भी काट लूँगी। मैंने यहाँ पे दो खीरा और एक कैरेट ले लिया है, एक टमाटर भी है। और ये है समर्स वाले कैरेट, इसे ऊटी कैरेट भी कहते हैं। समर्स में मिलते हैं ये, salad में बहुत अच्छे लगते हैं, मुझे बहुत पसंद है। तो सारी चीज़ें काट लेंगे। पहले मैंने आपने <laughs> ध्यान दिया था प्याज काट के रखे थे, वो प्याज भी जाएगा इस salad के अंदर। मैंने थोड़ा लेटस भी काट लिया था, ये भी ऐड करेंगे salad बोल के अंदर। और अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ वो कटे हुए प्याज भी, साथ में ऐड करूँगी मैं थोड़ा सा इसमें नींबू का रस भी। ये salad है ना, आप एज मील रिप्लेसमेंट भी खा सकते हो। आप इसमें फिर वो ड्रेसिंग वगैरह होती है ना, लाइक हनी विनेगर, उस तरह से भी डाल सकते हैं, या सिंपल इस तरह सब्ज़ी के साथ वाला जो salad होता है ना, जो थाली में रखते हैं, वैसे भी खा सकते हैं। मैंने ऐड किया है इसके अंदर थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा काली मिर्ची का पाउडर और थोड़ा सा नींबू का रस। नमक नहीं ऐड करेंगे वरना सारी सब्जियां जो है पानी छोड़ देंगी। आपको आपके salad में नमक पसंद है तो at the time of serving add कीजिए। यहाँ पे मेरा टाइमर हो चुका था अब, तो सारे टिक्का मैं एक बार पलट लूँगी क्योंकि नीचे से भी इनको पकाना है ना। अभी आप देखो इसकी जो मैरिनेशन है वो काफ़ी ड्राई हो चुकी है। वापस से उतने ही टेम्परेचर पे उतने ही मिनट के लिए मैंने रख दिए हैं टिक्काज।
एयर फ्राई होने के लिए। और यहाँ पे मैंने कर लिया थोड़ा पानी गर्म, डाला है इसमें हींग और नमक। और ये वड़े याद है आपको, Dahi bade के साथ बनाए थे, मैंने स्टोर किए थे, तो इसका आज रायता बनाएंगे। तो ये पानी अच्छी तरह गर्म हो जाएगा नमक और हींग वाला, तो इसके अंदर जो वड़ास थे हमारे दाल वाले ये ऐड कर देंगे। इसकी सब्ज़ी अच्छी बनती है, इससे कढ़ी भी बहुत अच्छी बनती है और इसका रायता भी अमेजिंग लगता है। तो आज रायता बन रहा है, मैंने बोला था आपके साथ रेसिपी शेयर करूँगी, तो आज जब मैं बनाने लगी I thought recipe आपके साथ शेयर करती हूँ। वड़ाज मैंने सोक कर दिए हैं गर्म पानी में और यहाँ बना रही हूँ मैं थोड़ा सा पुलाव भी। पुलाव बनाने के लिए मैंने पैन के अंदर डाला था थोड़ा सा घी, ऐड किया है ज़ीरा, नमक, थोड़ी सी हल्दी। आप खड़े गरम मसाले भी ऐड कर सकते हो, मैं नहीं डाल रही हूँ। और इसके अंदर सोक किया हुआ बासमती राइस है, ये थर्टी मिनट्स मैंने सोक किया था, ये ऐड कर देंगे। थोड़ा सा घी के अंदर इसे टॉस कर लेंगे, बहुत भूनने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट थर्टी सेकेंड इज़ इनफ। और इसके बाद डाल देंगे इसके अंदर पानी और इसे कुक होने देंगे। एक बहुत अच्छी वीडियो मैंने शेयर की थी जहाँ पर मैंने आपके साथ सारे के सारे टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर किए थे, how to cook perfect rice in open pan as well as in cooker. I hope आपने <laughs> वो मिस नहीं की है, ज़रूर से देखिएगा अगर आपने मिस किया है तो। बन रहा है रायता, मैंने दही अच्छे से फेंट लिया था, डाला है इसके अंदर थोड़ा सा हरा धनिया काट करके, थोड़ी सी प्याज भी। और ये रायता लहसुन के छौंके में बहुत अच्छा लगता है, बट शर्मा जी को लहसुन के छौंके वाला रायता पसंद नहीं है। मेरी मम्मी बनाती थी लहसुन का छौंका डाल करके, ओहो हो क्या अमेजिंग वो लगता था, बट शर्मा जी को नहीं पसंद है तो मैं नहीं बना रही हूँ। मैंने अच्छी तरह जो दही है, रायता का बेस है, वो रेडी कर लिया है। इसके बाद मैं वड़े इसके अंदर स्क्वीज़ करके ऐड कर रही थी, फिर मुझे याद आया या मैंने इसमें नमक वमक तो कुछ डाला ही नहीं, वड़े डालकर बाद में नमक डालूंगी तो सारे वड़े का हलवा हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा काला नमक। रायता में ना काला नमक का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। थोड़ी सी काली मिर्ची भी मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ और अब अच्छी तरह से इसे फेंट लेंगे। आप चाहें ना, जैसे मेरी मम्मी बनाती थी वैसे बनाना चाहते हैं ना, तो थोड़ा और कच्चा प्याज इसमें डालिएगा, थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्चें डालिएगा, एक उबला आलू फोड़ करके थोड़ा मैश करके इसके अंदर डालिएगा। उसके बाद ये वड़े ऐड कीजिएगा और ऊपर से ना लहसुन वाला घी का तड़का डालिएगा, उसकी खुशबू भी अलग होती है, उसका टेस्ट भी अलग होता है। पर मैं आज वैसे बना रही हूँ जैसे मेरे पतिदेव को पसंद है। तो मैंने यहाँ पे दही फेंट करके इसमें डाला है थोड़ा सा धनिया और थोड़ी सी प्याज। मिर्ची नहीं डाली मैंने क्योंकि मेरा मिर्ची का लॉट थोड़ा ज़्यादा तीखा है, वो मुंह में आ जाएगा तो शर्मा जी बहुत नाराज़ हो जाएंगे। वड़े ऐड कर दिए हैं, थोड़ा सा काली मिर्ची और काला नमक भी मैंने ऐड किया था। तड़के के लिए मैंने डाला है थोड़ा ऑयल, ज़ीरा, सूखी लाल मिर्ची, हींग, और ये अच्छी तरह भुन जाएगा ना, एक अच्छी अरोमा आने लगती है इससे और कलर ज़रा डार्क हो जाता है। तो ये तड़का पोर कर दीजिए आप आपके रायता के ऊपर, give it a good mix और ये बहुत अच्छा ठंडा ठंडा खाइएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। यहाँ मेरे टिक्काज हो चुके हैं ready and look at it, कितना ड्राई हो गया है ना, बिल्कुल वैसे जैसे बाहर टिक्का मिलता है और टेस्ट भी अच्छा आता है ना। आपने नोटिस किया ब्राउनिंग भी हुई है बहुत अच्छी वाली।
तो हो गया हमारा बहुत ही टेम्पटिंग, बहुत ही टेस्टी हरियाली malai paneer tikka रेडी। और मैं आपको दिखाती हूँ हमारी आज की थाली। उससे पहले मैं आपको दिखाऊँ राइस भी। राइस हो गए थे रेडी, मैंने गैस कर दिया था बंद। इसको कुछ एक टाइम मतलब पाँच सात मिनट दीजिए रेस्टिंग टाइम, और उसके बाद फिर राइस को फ्लफ कीजिए तो अच्छा निकलता है, लॉन्ग ग्रेन्स निकलते हैं, हलवा जैसा नहीं हो जाता चावल का। यह हमारी हमारी आज की थाली that has rice, raita, salad and malai paneer tikka.
और ये देखिए, काम करते करते मुझे रात का एक बज गया है। मैंने बस अभी ये बेडिंग बदली है, ये धुलने में डालती हूँ। मुझे पता ही नहीं चला आज कहाँ चला गया टाइम काम करते करते।